आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे केस डोनग्यू वर्सेस स्टीवनसन। ये 1932 का केस है एंड इसके जो भी फैक्ट, इशू एंड जजमेंट हैं एंड ऑब्जर्वेशंस ऑफ कोर्ट हम उसको समझेंगे। तो जो फैक्ट हैं, Mrs Donoghue went to a restaurant with her friend. Mrs Donoghue जाती हैं अपने फ्रेंड के साथ एक रेस्टोरेंट में। उनकी फ्रेंड उनके लिए ऑर्डर करती है जिंजर बियर, जो कि मैन्युफैक्चर की जाती है डिफेंडेंट के द्वारा। यहाँ पे Mrs Donoghue half of the content जो भी ग्लास में होता है उसको कंज्यूम कर लेती हैं, बट जब रिमेनिंग ग्लास उनका फिल किया जाता है उनकी फ्रेंड के द्वारा, तब वो उस बॉटल में decomposed remains of snail observe करती हैं, जिसकी वजह से उनको सडन नर्वस शॉक लगता है एंड उनको ऐसा लगता है कि she developed gastroenteritis which is a stomach flu. Basically इसमें वॉमिटिंग, नौशिया, ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस करता है इंसान। तो वो मैन्युफैक्चर के अगेंस्ट सूट फाइल कर देती हैं फॉर कॉम्पनसेशन। अब इस केस में जो डिसीजन एंड ऑब्जर्वेशन एंड जो रीजनिंग कोर्ट देता है that is कि court held that it was the duty of the manufacturer to take care of the bottle that it should not contain any noxious matter. मतलब ये मैन्युफैक्चर का ड्यूटी बनता है कि वो अपने कस्टमर को कोई ऐसी चीज़ ना दे जिससे उसकी हेल्थ को नुकसान हो। एंड इस केस में जो मिसेस डोनग्यू होती हैं उनको कंपनसेशन दिया जाता है, क्योंकि इस केस में जो मैन्युफैक्चरर था ही वॉज नेग्लिजेंट एंड उसने dutyofcare towards his customer नहीं शो की।